आज हम बनाने जा रहे हैं hari mirch ki sabji. Hari mirch ki sabji को आप safar me le जा सकते हो, दाल चावल के साथ बना सकते हो, कभी भी आप खा सकते हो, बहुत ही टेस्टी बनती है। hari mirch की सब्जी के लिए मैंने हरी मिर्ची को धो करके और बारीक कट करके रख लिया है, छोटी छोटी काट लिए मैंने। और इधर हमने कढ़ाई चढ़ा दी। कढ़ाई में मैंने तेल थोड़ा ज़्यादा लिया है क्योंकि हमारी हरी मिर्ची की मात्रा थोड़ी ज़्यादा है। तो बस हमारा तेल अब गर्म हो रहा है तो मैं इसमें राई और जीरा दोनों डाल दूँगी। राई और जीरा अच्छे से तड़कना चाहिए, नहीं तो राई क्या कच्ची रह जाती है तो उसका टेस्ट अच्छा नहीं आता, थोड़ा कड़वा लगता है। और अगर आप इसमें सौंफ और राई को मिक्स कर पीस करके रखते हो ना तो ये और भी टेस्टी बनेंगी। तो मैंने तो इसमें साबुत डाली है और अब ये हमारी अच्छे से तड़क गई है। अब इसमें मैं डाल दूँगी हरी मिर्चियाँ। हरी मिर्ची डाल करके इसे मैं हरी मिर्च को अच्छे से मिक्स करूँगी और थोड़ी देर मिक्स करके हमें क्या करना है, इसे फ्राई करना है। अच्छे से मिक्स करके थोड़ा सा ये अच्छी फ्राई हो जाएगी ना तो इसका टेस्ट और अच्छा आएगा। तो बस मिर्ची को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे इस तेल में। तो आप देखिएगा हम इसे क्या दो मिनट तो कम से कम इसे धीमी आंच पे रखेंगे इसे, ताकि ये अच्छे से पक जाए और इसका टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। तो हमने हरी मिर्ची को अच्छे से मिक्स कर लिया, पका लिया इसे। देखिए आप, और बहुत ज़्यादा हमें जलाना नहीं है इसे, धीमी धीमी आंच पे ही हमें हरी मिर्ची को सेट करना होता है। अगर आपको हरी मिर्ची पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक ज़रूर कीजिएगा। अब इसमें हमें मिर्ची नहीं डालनी है, तो मैंने सिर्फ हल्दी डाली है और ये धनिया पाउडर और थोड़ा सा धनिया पाउडर हम और लेंगे। और इसके बाद हम इसमें डाल देंगे अमचूर पाउडर। और हमें इसमें कुछ भी नहीं डालना, मिर्चियों की सब्ज़ी है तो हमें तो मिर्ची डालने की ज़रूरत ही नहीं है। तो बस ये देखिए हमारे सारे मसाले डाल चुके हैं हम इसमें। और अब मैं इसे क्या मिक्स कर लूँगी, छोटा सा इसे मिक्स कर लीजिए अच्छे से। मिक्स करके हम थोड़े से इससे क्या है कि हमारी मिर्चियाँ में मसाला जो अच्छे से सेट हो जाएगा। ये मिर-, मिर्ची की सब्ज़ी आप भूल नहीं पाओगे, इतनी टेस्टी बनती है। बस सब देख लिए हमने इस मिर्चियों को अच्छे से मिक्स कर लिया है, मसाला उसमें सेट हो गया है और इसे हम थोड़ा सा पकने देंगे। अब ये जो नारियल का बुरादा है, इसके बाद नारियल का बुरादा अगर हम पहले डाल देते तो हमारा नारियल का बुरादा थोड़ा जल जाता है, इसलिए हमने पहले मसाले डाले, इसके बाद हमने नारियल का बुरादा डाला है। तो आप देखिए नारियल से इस मिर्चियों में बहुत अच्छा टेस्ट आता है, एक मिठास से आती है और ये खारी नहीं लगती है, बिल्कुल भी आपको तीखी नहीं लगेंगी। और दाल चावल के साथ में, आप पराठों के साथ में, पूड़ी के साथ में बहुत अच्छी लगती है। तो हमने क्या है इसे खोबरा किसको भी डाल करके इसे भी अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। आप देख रहे हैं इसे कितनी अच्छी रंगत आई है। और इसमें मैंने एक कटोरी में दही डाल दूँगी। दही से हमारी हरी मिर्ची में बहुत अच्छी ग्रेवी बनती है और बिल्कुल भी ये तीखी नहीं लगती है और बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। आप देखिए एक ग्रेवी सी बन गई है हमारी। खोबरा किस डाला है हमने, इसमें धनिया पाउडर डाला है, हल्दी और मसाला बहुत अच्छा बन के तैयार है। हमारी हरी मिर्ची बहुत ही टेस्टी बनी है। आप देखिए, बस अब इसे हमें क्या दो मिनट के लिए और पकाना है, जिससे ये दही वगैरह सब सेट हो जाए। अगर आपके पास दही नहीं है तो आप एक कप मलाई भी डाल सकते हो। मलाई को फेंट करके डालिए, बहुत अच्छा टेस्ट आएगा, ऐसा लगेंगे मावेदार लगता है। और दही से तो बहुत ही ज़्यादा अच्छी बनती है। दही खट्टा नहीं होना चाहिए, इस चीज़ का ज़रूर ध्यान रखिएगा। दही आपका नॉर्मल होना चाहिए तो हरी मिर्च हमारी बहुत अच्छी बनती है। आप इसे मीठी पूड़ियों के साथ में बनाएं, मलाई के साथ आटा लगा करके फिर उसकी पूड़ियाँ बनाइए। उसके बाद इस हरी मिर्च के साथ में आप देखिएगा इतनी टेस्टी लगेगी कि आप भूल नहीं पाओगे। और सफ़र में जाते हो तो इस हरी मिर्च को ज़रूर बनाइए। तो हमारी हरी मिर्ची बन कर के तैयार हो गई है। इसमें मैंने लास्ट में मैंने नमक डाला है। नमक हमेशा मैं लास्ट में डालती हूँ कि इससे क्या हमें सब्जी का अंदाज़ा लग जाता है। देखिए हमारी हरी मिर्ची कितनी अच्छी बनी है, आप देख रहे हैं ना। बस इसे थोड़ी देर भुनेंगे तो ये क्या हमारा तेल छोड़ देंगी हरी मिर्ची, उसके बाद में इसकी रंगत देखते ही बनती है। तो आप देख रहे हैं हमारी हरी मिर्ची धीमी धीमी आंच पे पक रही है। बस हमें तेज़ नहीं आंच रखनी है, तेज़ आंच पे मसाले जल जाते हैं। तो देखिए अब तेल बाहर निकलने लगा है और ये हमारी हरी मिर्ची बन के तैयार है। इसमें मैं एक चम्मच चीनी डाल दूँगी। चीनी से ये हरी मिर्ची में बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। और ये खट्टी मीठी हरी मिर्ची खाते ही बनती है, आप इसे भूल नहीं पाओगे, हमेशा बनाओगे। अगर आपको हरी मिर्च अच्छी लगे तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। मिलते हैं।